देखिए दोस्तों, एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। राजस्थान के जो पूर्व शिक्षा मंत्री हैं गोविंद सिंह डोटासरा, उनके पुत्र की लोकेशन जयपुर में शिक्षा संकुल में 24 सितंबर की बताई जा रही है। 24 सितंबर को जयपुर के शिक्षा संकुल में जहां पर REET 2021 जो परीक्षा है उसके प्रश्न पत्र वहां पर रखे गए थे। क्या काम था भाई वहां पर गोविंद सिंह डोटासरा के पुत्र का, जो कि आपको बताओ कि लक्ष्मणगढ़ विधानसभा क्षेत्र से वो संबंधित रखते हैं, तो उनके पुत्र का जयपुर शिक्षा संकुल में क्या काम था चौबीस सितंबर को, ठीक है। और आपको पता होगा कि जारोली की जो लोकेशन है वो भी चौबीस सितंबर को शिक्षा संकुल में ही ट्रेस की गई है। तो आप थोड़ा सा धैर्य बनाए रखें। सीकर वाले भी जो बड़े बड़े कोचिंग संस्थान हैं जो अपने आप को तीस मार्क का समझते हैं, हमारी कोचिंग से इतने सिलेक्शन होते हैं उतने होते हैं, वो सारे सामने आ जाएंगे। बस धीरे धीरे जो जाँच है प्रक्रिया है वो आगे बढ़ रही है, तो एक एक करके सारे लपेटे में आते जाएंगे। देखिए, REET भर्ती परीक्षा का पेपर लीक हुआ है, सैकड़ों हजारों विद्यार्थियों तक ये पेपर पहुंचा है और सरकार ने भी ये माना है कि इस भर्ती परीक्षा में लापरवाही बरती है और इसी के चलते बोर्ड अध्यक्ष डीपी जारोली को उन्होंने सेवा से बर्खास्त कर दिया। तो उसके बावजूद भी सरकार स्पष्ट रूप से ये नहीं कह रही है कि रीट जो शिक्षक भर्ती है उसका पेपर आउट हुआ है, लेकिन सरकार के पास में इस परीक्षा को रद्द करने के अलावा, निरस्त करने के अलावा और कोई विकल्प भी नहीं बचा है। मुद्दा यह नहीं है कि कई विद्यार्थी मेहनत कर रहे हैं या फिर वो सेलेक्ट नहीं होंगे, मुद्दा यह है कि सैकड़ों हजारों ऐसे विद्यार्थी हैं जो कि बिना किसी मेहनत के और फर्जी तरीके से इस भर्ती में नौकरी लग जाएंगे। जो विद्यार्थी ये सोच रहे हैं कि इसमें मेरी क्या गलती है, मेरे तो अच्छे नंबर बन रहे हैं, तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, जो भी विद्यार्थी ये सोच रहे हैं कि मेरे अच्छे नंबर आए हैं और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, उनमें से आठ से दस परसेंट विद्यार्थियों का भी इस भर्ती में सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि पेपर में इतनी बड़ी तरीके से धांधली हुई है कि इकतीस हज़ार सीटें थी और पैंतीस से चालीस हज़ार विद्यार्थियों के पास में ये पेपर ऑलरेडी पहुंच चुका था। तो आपके उन विद्यार्थियों से नंबर कतई अच्छे नहीं आ सकते जिन विद्यार्थियों ने पेपर खरीदा था। इसलिए अगर पेपर रद्द होता है तो आपको बिल्कुल भी हताश नहीं होना है। पेपर लीक होने के सारे सबूत अब सरकार के सामने आ चुके हैं, इसलिए सरकार को तुरंत प्रभाव से इस REET भर्ती परीक्षा को रद्द करना चाहिए और वापस परीक्षा का आयोजन करवाने से पूर्व, चाहे उसमें दो महीने लगे चाहे तीन महीने लगे, परीक्षा का आयोजन करवाने से पूर्व सरकार को एक उच्च स्तरीय कमेटी का गठन करना चाहिए और REET भर्ती परीक्षा, आगामी और भी कोई भी भर्ती परीक्षा है उसका आयोजन से पहले इस तरीके का नियम, कठोर नियम बनाए ताकि कोई भी इस भर्ती परीक्षा को पेपर आउट करने से पहले दो बार सोचे और भविष्य में पेपर आउट की जो घटनाएं हैं वो कम हो सकें। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं डीपी जारोली, उन्होंने साफ तौर के ऊपर कहा है कि REET भर्ती परीक्षा का जो प्रकरण है वो पेपर आउट होने के पीछे राजनीतिक संरक्षण है, यानी कि बिना राजनीतिक संरक्षण के पेपर आउट नहीं हो सकता। तो ऐसे राजनीतिक संरक्षण में कौन वो बड़े ओहदे पर रहने वाले व्यक्ति हैं जिनकी संरक्षण में, जिनकी देखरेख में ये पेपर आउट हुआ है, उनको सजा जरूर मिलनी चाहिए। एसओजी तत्काल प्रभाव से इनको गिरफ्तार करे और रिमांड पर ले। इस राजनीतिक संरक्षण में कौन कौन वो बड़े किरदार हैं जो कि पेपर आउट करवाकर राजस्थान के लाखों युवाओं का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। तो इस वीडियो को हो सके उतना आप शेयर जरूर कर दिए ताकि सभी को इस न्यूज़ का पता चल सके।